दोस्तों, मैं कुमार सुरेश अभी आपके चैनल pashu chikitsa में आपसे पशुओं में होने वाले संक्रामक रोग थनैला के बारे में चर्चा करूंगा, जिसे आप कृपया अधूरा न देखें, स्किप न करें, पूरा देखें, क्योंकि इसमें मैंने एलोपैथ, होम्योपैथ तथा आयुर्वेद ट्रीटमेंट के बारे में बताया है। दोस्तों, मैंने भरपूर कोशिश की है कि थनैला से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण कारक हैं, रोग होने के जो कारण हैं, उसके जो सिम्टम हैं और उसके जो उपचार हैं, उसको मैंने विस्तृत रूप से बताया है। वीडियो थोड़ा लंबा अवश्य है, किंतु संपूर्ण जानकारी के लिए इसको देखना भी आवश्यक है। तो दोस्तों, थनैला दुधारू पशुओं का एक बड़ा ही संक्रामक रोग है जो पशुओं में बैक्टीरिया द्वारा ज़्यादातर फैलता है। इस रोग में दुधारू पशुओं के थन कठोर तथा गर्म और दुखदायी अर्थात पीड़ादायक हो जाते हैं। दूध अशुद्ध अर्थात छिछरा, कतरा, गाढ़ा या पानी जैसा आता है। दूध के रंग में भी कभी-कभी बदलाव देखने को मिलते हैं। यह कभी पीला हो सकता है, कभी लाल हो सकता है, कभी गुलाबी हो सकता है। यह रोग जब पुराना हो जाता है तब थनों के अंदर फाइब्रोसिस विकसित हो जाते हैं, जो दूध बनाने वाली ग्रंथि को प्रभावित करते हैं, जिससे दूध बनना बंद हो जाता है तथा रोगग्रस्त पशु का थन बेकार हो जाता है। मित्रों, यह रोग मुख्य रूप से गाय, भैंस तथा बकरियों में होता है। इसमें रोगी पशु की मौत तो नहीं होती, परंतु दुधारू पशु की दूध देने की क्षमता बिल्कुल अथवा आंशिक रूप से कम हो जाती है पशु इसमें। <clears throat> तो दोस्तों, इस वीडियो में इतने कम समय में बता पाना पूरा तो संभव नहीं है, परंतु फिर भी हमारी कोशिश रहेगी कि मैं इस रोग के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी थोड़े ही समय में दे दूं। कृपया आप इसे शुरू से अंत तक इसे देखें और जानकारी हासिल कर अप, अपने होने वाले पशुओं में थनैला रोग से बचाव करें। दोस्तों, यह रोग खासकर पशुओं में बैक्टीरिया के कारण होता है, जो Streptococcus agalactiae, Streptococcus aureus, Streptococcus pyogenes, Corynebacterium pyogenes, Mycobacterium bovis और माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस एवं पास्चुलेरा Pasteurella multocida. इन सभी बैक्टीरिया में भारत में मुख्य रूप से मादा पशुओं में रोग फैलाने वाले स्टेफाइलोकोकस नामक बैक्टीरिया है, जो भारत में पशु, मादा पशुओं में थनैला रोग होने के कारक होते हैं। यह रोग दुधारू पशुओं में बैक्टीरिया के अलावा पशुओं के रखरखाव, पशुओं को गंदे तथा नरम जगह में बांधना, गंदे हाथ से दूध दुहना, पाचन प्रणाली का दोष, थन पर घाव, अधिक दूध देने वाली संकर नस्ल की गाय, पशु का ब्यांत दो तीन बार या उससे अधिक का होना, दूध देने की अवधि अधिक अर्थात ब्याने के चार से छः महीने बाद रोग का होना, पशु का पहनाव ठीक से ना होना यानी let down proper नहीं होना, थन का दूध पूर्ण रूप से न दूहने के कारण थन में चोट लग जाना, खाने के सांद्रण में प्रोटीन की अधिक मात्रा का होना, पशु के थन छोटे तथा छीमियों के बड़ा होने के कारण, और ऐसे पशु जो बार बार रोगग्रस्त होते हैं उस पशु में भविष्य में बार बार इस रोग के होने की संभावना ज़्यादा होती है। इन सब कारणों के अलावे जहां पर पशुपालकों के द्वारा दूध दुहने में साफ सफाई का ध्यान न न रखा जाता है तथा वैसे पशु बाड़ा जिसके बैठने की जगह हार्ड या सीमेंटेड हो या कंक्रीट हो। दोस्तों, अब हम इस रोग के वर्गीकरण की बात करते हैं। थनैला रोग को, रोग को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, एक्यूट, सब एक्यूट और क्रोनिक। तो हम एक्यूट थनैला के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, पशु में इस प्रकार के थनैला होने पर पशु का थन गर्म तथा सूजन हो जाता है एवं दर्द अधिक होता है, दूध आना लगभग बंद हो जाता है तथा दूध में दूध के स्थान पर पस आता है जो शुद्ध रूप से पीला तथा बाद में ब्लड मिला हुआ आता है। रोगग्रस्त पशु का चारा दाना, रोगग्रस्त पशु चारा दाना कम खाते हैं, दूध दही जैसा फटा हुआ आता है। यह एक या सभी थनों को प्रभावित कर सकता है। तो ये तो था एक्यूट Mastitis. अब हम सब एक्यूट Mastitis के बारे में बात करते हैं। इस प्रकार के थनैला में रोग धीरे धीरे प्रकट होता है। इस प्रकार के थनैला में पशु के थन का दूध, थन का सूजन एकाएक न होकर तथा दर्द नहीं होता है। सिर्फ दूध के रंग तथा प्रकार में बदलाव आता है। दूध पीला, लाल या भूरा रंग का दूध आता है। इसमें दूध दही जैसा भी हो सकता है। अब क्रोनिक Mastitis के बारे में हम आपको बताते हैं। यह जो है थनैला की आखिरी अवस्था है जो धीरे धीरे प्रकट होता है। इस प्रकार के थनैला में रोगी पशु के दूध में गंध तथा उसका रंग पीला, थन फाइब्रोस्ड हो जाने के कारण ठंडा तथा कठोर हो जाता है, जिससे दूध के थक्के तथा छिछरे निकलते हैं तथा उसमें बदबू भी होती है। ऐसी अवस्था में पशु को क्षय रोग अर्थात ट्यूबरकुलोसिस होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो अभी हमने इस रोग के बारे में अभी रोग परिचय और इसके सिम्टम की चर्चा की। अब हम इसके allopathic treatment अर्थात एलोपैथी दवा के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, जैसा अभी हमने आपको रोग के बारे में बताया कि ये थनैला है, थनैला इसको दूसरे शब्दों में हम स्तनकोप भी कहते हैं। तो कोप अर्थात सूजन, सूजन के साथ दर्द होना। तो जब इस रोग में जो सबसे पहली दवा है वो है सूजन तथा दर्द के लिए इंजेक्शन मैग्लूडाइन, जिसे हम 20 ml का एक भाइल लेते हैं जो बिरवैक नामक कंपनी बनाती है। मैग्लूडाइन नाम से ब्रांड से आता है, ये मार्केट में उपलब्ध है। और इसका 20 ml का एक भाइल आता है जिसको हम लेकर 10 ml इंट्रामस्कुलर रोज एक बार पशु को लगाते हैं। दूसरी जो दवा है वो सूजन को कम करने के लिए यानी शोथ को कम करने के लिए बिरबैक का ही हिलेंट ऑइंटमेंट आता है, जो हम गाय को दूहने के बाद या भैंस को दूहने के बाद उसमें हम क्या करते हैं तो थन को साफ करके गर्म पानी से साफ करके अच्छे और साफ कपड़े से थन को पोंछ करके और उसमें हिलेंट का क्रीम थन के ऊपर लेप करते हैं। अगली जो दवा है वो एंटीबायोटिक है। ऐसे तो एंटीबायोटिक यूज करने से पहले पशु के दूध का एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी टेस्ट जरूर कराना चाहिए, जिससे इन्फेक्शन जल्द ही ख़त्म हो सके। परंतु साधारण रूप से अक्सर जो चलन में है पशुओं में मॉक्सीफ्लोक्सासिन जो मोफोई के नाम से आता है या मार्बोफ्लोक्सासिन जो मार्बोमेट के नाम से आता है अथवा बिरबैक की गार्ड प्लस नामक दवा पशुओं में देते हैं। तो हम ऐसा करते हैं कि मोफोई 15 M L I M daily एक बार लगाते हैं, मार्बोमेट 10 M L I M daily एक बार तीन दिन तक के लिए मांसपेशीगत सुई देते हैं, या फिर गार्ड प्लस जो बिरबैक के की दवा आती है उसको हम साढ़े चार सौ साढ़े चार ग्राम की एक इंजेक्शन लेते हैं और उसमें डाइलुएंट यानी डिस्टिल्ड वाटर मिला करके और उसको रोगग्रस्त पशु को मांसपेशीगत तीन से पाँच दिन के लिए देते हैं। दोस्तों, इस तीनों एंटीबायोटिक में किसी एक का हमको चयन करना है। रोग के, रोग की अवस्था, रोग के प्रकार और पशु के कष्ट को देखते हुए वहाँ पर में खुद पशु चिकित्सक द्वारा इन तीनों दवाओं में से किसी एक दवा का चयन किया जाता है। तो दोस्तों, जो अगली दवा है वो आइसोफ्लूड है, जो 10 एम एल का दो भाइल लेते हैं और 5 एम एल डेली इंट्रामस्कुलर रोगग्रस्त पशु को लगाते हैं। ये दवा जो है मांसपेशीगत चार से पाँच दिन तक हमको पशु को कंधे के भाग में देना है मांसपेशीगत। अब जो अगली दवा है उपरोक्त दवा के साथ मस्टीरेक्स जो इम्यूनोमॉड्यूलेटर है, इसकी एक टिकिया जो 60 ग्राम की आती है, इसमें ट्राइसोडियम साइट्रेट के साथ biotin, vitamin A, D, E तथा अन्य इंग्रेडिएंट्स भी इसमें इंक्लूड होते हैं। इसे 60 ग्राम प्रति प्रत्येक दिन एक बार चार दिन तक रोगग्रस्त पशु को मौखिक खिलाना है। यह दवा मस्टीरेक्स बायोसिस बनाती है जो हमें मार्केट में उपलब्ध हो जाता है। अगली जो दवा है इंट्राममरी इन्फ्यूजन के लिए स्पेक्ट्रामास जो थन में करते हैं उसमें क्या करते हैं, स्पेक्ट्रामास्ट एलसी सेप्टियोफर हाइड्रोक्लोराइड स्टेराइल सस्पेंशन यह 10 एम एल के पैक में आती है। यह दवा थन से दूध निकालने के पश्चात 24 घंटे में एक बार रोगग्रस्त थन में चढ़ाना है। ऐसा पाँच सात दिन तक रोज एक बार करना है। अगली जो दवा है, कभी-कभी दूध पूरा निकालने के लिए ऑक्सीटोसिन का भी व्यवहार करना पड़ता है। हालांकि यह दवा अब उपयोग में नहीं लाई जाती है। अगली जो प्रक्रिया है वो रोगी पशु को विटामिन सी का इंजेक्शन वीटा सी जो भेटक्विनॉल बनाती है 50 एम एल के पैकिंग में आती है, इसका एक भाइल लेना है और रोगी पशु को 10 से 15 एम एल इंट्रामस्कुलर डेली एक बार देना है और चार दिन तक देना है। अगले दवा के बारे में अब हम जो बात कर रहे हैं वो है बिरबैक की मम्मिया बोलस। दस बोलस लेते हैं और एक बोलस एक बार रोज इसको पशु एक एक गोली सुबह शाम पाँच दिन तक रोगी पशु को खिलाते हैं। जब थन में गर्मी हो तो पशु के थन को बर्फ से सिकाई करनी चाहिए तथा जब रोग पुराना हो और उसका थन जब ठंडा हो तो उसे गर्म सिकाई मैगसल्फ से करनी चाहिए।
मैगसल्फ को क्या करते हैं, गर्म पानी में डालकर उसमें एक कपड़ा डुबाकर रोगग्रस्त थन को उससे सिकाई करते हैं। अब जो अगली व्यवस्था है वो है उपरोक्त सभी चिकित्सा अपने पशु चिकित्सक की देखरेख में पाँच से सात दिन तक करना चाहिए। पशु के साफ सफाई तथा थन से दूध निकालने के बाद पशु को टी ड्रिप दवा से थन को धोना चाहिए। रोग पुराना होने पर पशु को थन में ट्यूबरक्लोसिस होने की भी संभावना बढ़ जाती है। अतः रोगग्रस्त पशु का उपयुक्त चिकित्सा करनी चाहिए। रोगी पशु के बच्चे को रोगी पशु का दूध नहीं पिलाना चाहिए। रोगग्रस्त थन का दूध बाद में निकालें और पहले स्वस्थ थन का दूध ही निकालने का प्रयास करें। अब ये तो था हमारा एलोपैथ ट्रीटमेंट ऑफ Mastitis, थनैला के Allopathic इलाज। अब हम इसके Ayurvedic इलाज के बारे में आपसे हम अभी चर्चा करते हैं। दोस्तों, इसमें करना क्या है, जो एलोवेरा की तीन पत्तियां लेनी है, अर्थात ग्वारपाठा घृत कुमारी की तीन पत्तियां अर्थात 100 ग्राम लेना है। और दूसरा जो चीज़ है उसमें हल्दी 50 से 100 ग्राम और खाने का चूना 10 ग्राम। उपरोक्त तीनों चीज़ों को बारीक पीस लेना है और उसमें थोड़ा सा गर्म जल मिलाकर जब ठंडा हो जाए तब उसका पेस्ट बनाकर थन पर तीन से पाँच बार रोज तीन से सात दिन तक रोग की स्थिति के अनुसार उपयोग करें। थन को गर्म पानी से तीन बार पाँच दिन धोएं। रोगी पशु को खाने का सोडा 50 ग्राम और नींबू रस तीन नींबू का 200 ग्राम पीने के पानी में मिलाकर पशु को एक दिन पिला दें। यह थन के सूजन, दूध का रंगहीन होना तथा पस एवं दूध में धागा आने पर कारगर साबित हुआ है। अब जो अगली दवा है थनैला रोग का, वो है होम्योपैथी ट्रीटमेंट। दोस्तों, इसमें अक्सर देखा गया है कि होम्योपैथी भी आज के युग में पशुओं पर अच्छा अपना अच्छा प्रभाव दिखाता है। अतः कभी ज़रूरत पड़ने पर इसके बारे में भी सोच सकते हैं या इसका उपयोग कर सकते हैं। तो थनैला जिसमें भूख न लगता हो, इसमें क्या करना है, वैसा थनैला जिसमें पशु खाना पीना छोड़ दिया हो, उसमें पहली जो दवा है वो है बेलाडोना थर्टी, ब्रायोनिया थर्टी और अर्टिका यूरेंस थर्टी, तीनों को मिलाकर एक औंस दवा लेते हैं। और इस मिश्रण का जो एक औंस दवा है उसका पंद्रह बूंद दिन में एक बार पशु को खाने के रोटी में मिलाकर दे देते हैं। इससे पशु के शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल होकर पशु खाना शुरू कर देता है। दूसरी जो दवा है वो है फाइटोलाका दो सौ। इसमें इसका क्या करते हैं तो हाफ औंस दवा लेते हैं और जब इसका कब उपयोग करते हैं तो वो है जब थन गर्म हो, उसमें छिछरे आए एवं बच्चे को तथा किसान को रोगग्रस्त पशु दूध न निकालने दे। इस दवा को दो घंटे पर पाँच बार तीन दिन तक देते हैं। तो ये तो हुई दूसरी दवा। अब तीसरी जो दवा है, जब दूध पानी जैसा पतला आए और पशु पहले से एफएमडी से ग्रस्त हो चुका हो, यानी इस रोग से पूर्व उस पशु, रोगग्रस्त पशु को अगर मुंह तथा खुर का रोग हुआ हो तो वैसे पशु को मर्कसोल पंद्रह बूंद दो बार दो दिन तक देते हैं। अब जो अगली दवा है, जब दूध चीजी आता हो तथा थन बिल्कुल कठोर हो तो साइलिसिया सिक्स एक्स लेकर चार गोली दिन में तीन बार दस दिन तक गर्म पानी में मिलाकर रोगग्रस्त पशु को मौखिक खिलाते हैं। अब जो अगली दवा है वो है calendula Q, belladonna thirty, dulcamara Q और एचिनेसिया थर्टी। प्रत्येक दवा को, इन चारों दवाओं को एक एक एम एल लेते हैं। कैलेंडुला क्यू, बेलाडोना थर्टी और डल्कामारा क्यू, एचिनेसिया थर्टी, इन चारों दवाओं का एक एक एम एल मात्रा लेकर बीस एम एल डिस्टिल्ड वाटर में मिलाकर जो सॉल्यूशन तैयार करते हैं उससे उस सॉल्यूशन को 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम थन के छीमी में इन्फ्यूज करते हैं। ऐसा हम रोज दिन में दो बार करते हैं और ऐसी प्रक्रिया तीन दिन तक करते हैं। अब जो अगली दवा है वो है phytolacca thirty, calendula Q, Apis mel thirty और बेलाडोना थर्टी। इन चारों दवाओं से भी हम क्या करते हैं, एक एक एम एल दवा लेते हैं। इसे बीस एम एल ग्लिसरीन में मिलाकर, लिक्विड ग्लिसरीन में मिलाकर दिन में दो बार चार दिन तक थन के ऊपर मालिश करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Mastitis के बारे में आपसे चर्चा, और हमने इसमें भरपूर कोशिश की है कि आपको इससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको दें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी अवश्य करें, ताकि और बेल बटन को दबाएं ताकि हमारे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप अपडेट होते रहें। धन्यवाद।